हेलो एवरीवन, हम लोग इस वीडियो में CURRENT AFFAIRS को डिस्कस करने वाले हैं। दिसंबर मंथ के 1 से 12 दिसंबर के बीच में जितने भी CURRENT AFFAIRS हम लोगों ने पढ़े हैं, ठीक है, उसका रिवीजन करने वाले हैं। तो ये रिवीजन, रिवीजन होने वाला है, ठीक है। आप नहीं भी पढ़ा है तब भी पढ़िए, आपको, आपको जानकारी हासिल होगी, जो कि N T P C C B T 2 और ग्रुप डी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आप अगर एस एस सी सिलेक्शन फेज़ का भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये वीडियो देख लीजिए, अगर फ़ायदा मिलता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। यूनेस्को की गुडविल, गुडविल एम्बेसडर कौन है अभी, ठीक है, ये नवंबर, लास्ट नवंबर का CURRENT AFFAIRS है। उसके बाद है कि ट्विटर के सीईओ कौन बने हैं, आपको याद है तो वीडियो को पॉज करके प्लीज़ ये कीजिए, कॉपी में लिखिए जल्दी से। तो यूएन, यूनेस्को की जो गुड-, गुडविल एम्बेसडर बनी है वो है, बनी है नोआमी क्वासी, ठीक है। और ट्विटर के सीईओ बने हैं पराग अग्रवाल, इंडियन है, और इसने, अ, कि, किन को रिप्लेस किया है, जैक डोर्सी। तो ये भी पूछा जा सकता है कि अभी अभी जो पराग अग्रवाल हैं सीईओ ट्विटर के, उन्होंने किन को रिप्लेस किया है, तो जैक डोर्सी को रिप्लेस किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब दिसंबर के CURRENT AFFAIRS आएंगे। एनआईएफ बुक प्राइज़ 2021 का किन को मिला है, ठीक है, तो ये हो जाए। <clears throat> उसके बाद world athletics women of the year का अवार्ड 2021 में किन को मिला है। नेक्स्ट है chairman of I D, I T D C, ठीक है, I T D C के चेयरमैन कौन है, यानी कि Indian tourism development corporation. Nagaland statehood day कब मनाया जाता है, ठीक है, और सीएम और गवर्नर कौन है। आपको जितने आते हैं कॉपी में लिखना है क्योंकि हम लोग ये रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे किस दिन मनाया जाता है और इसका थीम क्या है। Sixty fourth national shooting championship जो हुआ वो कहाँ पे हुआ है, ठीक है, इसका आंसर भी देखने वाले हैं, पहले क्वेश्चंस देख लेते हैं। Rajshree Sancheti related, Raj, Rajshree Sancheti related to which sport, ये जो राजश्री संचेती है ये किस स्पोर्ट, उन्हें कौन सा स्पोर्ट खेलती है। उसके बाद नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे कब मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है, ठीक है। तो अब आंसर देख, देखते हैं। एनआईएफ का जो बुक प्राइज़ मिला है वो मिला है दिनार पटेल का, इन्होंने दादा भाई नौरोजी की बायोग्राफी लिखी है, इनको ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है world athletics women of the year, वो बनी है अंजू बॉबी, तो ये इंडियन नाम है इसलिए एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, world, world athletic women of the year, ठीक है। नेक्स्ट है आईटीडीसी यानी इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के जो चेयरमैन बने हैं वो हैं संबित पात्रा जी, ठीक है, जानते ही होंगे संबित पात्रा जी को। नेक्स्ट जो था नागालैंड का स्टेटहुड डे है फर्स्ट दिसंबर और ये बना था उन्नीस में, ठीक है। नागालैंड में एक फेस्टिवल मनाया जाता है हॉर्न हॉर्नबिल फेस्टिवल, ठीक है, वो दस दिन का होता है तो एक दिसंबर से दस दिसंबर तक मनाया जाता है। और सीएम कौन है? सीएम जो है नेफ्यू रियो जी, ठीक है, इसका नाम ही अलग है तो याद हो जाएगा, ठीक है, नेफ्यू रियो। और गवर्नर जो है वो जगदीश मुखी जी है। आसाम के भी गवर्नर जगदीश मुखी जी ही हैं, ठीक है, तो दो स्टेट के गवर्नर जगदीश मुखी हैं, आसाम और नागालैंड। नेक्स्ट है कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है दो दिसंबर को, ठीक है, और इसका जो थीम है literacy for human centred recovery narrowing the digital divide, ठीक है, तो थीम एक ही बार पढ़ना है, याद रहेगा आपको, एग्जाम तक याद रहेगा आराम से। Sixty fourth national shooting championship competition जो हुआ है एनएससीसी, ठीक है, ये भोपाल में हुआ है। और मैंने एक क्वेश्चन पूछा कि राजश्री संचेती किस खेल से रिलेटेड है, तो ये शूटिंग से रिलेटेड, ठीक है। इन्हों ये इनका नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप कंपटीशन जो हुआ है भोपाल में, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है, इसलिए इनका नाम इम्पोर्टेंट है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेशनल पोल्यूशन डे कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को। तो computer pollution control day, sorry, computer literacy भी दो दिसंबर और नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे भी दो दिसंबर को ही मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि उसी दिन भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुआ था 1984 में, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुआ होता है, हुआ था, तो 1984 में हुआ था, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोग नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे मनाते हैं। नेक्स्ट है सऊदी अरबियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 में किस किसने जीता, ठीक। नेक्स्ट महापरिनिर्वाण दिवस कब का किस दिन मनाया जाता है और किन की याद में, आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद 2021 का Miss Trans Global title, Miss Trans Global title है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन जीता है? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन टाइटल 2021 का किसने जीता है, यानी कि B W F, B B W F भी आता है एग्जाम में, बी डब्ल्यू एफ का टाइटल किसने जीता है 2021 का। International hockey federation F I H junior world cup जो हुआ है वो कहाँ पे हुआ और कौन सी टीम जीती है, ठीक है, ये सारे दिसंबर के करंट अफेयर्स है। इक्यूवेरिन जो है ये एक्सरसाइज किस किस के बीच में खेला जाता है, किस किस के बीच में होता है इक्यूवेरिन एक्सरसाइज।
नेक्स्ट, तो सॉरी इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। तो सऊदी अरबियन ग्रैंड प्रिक्स जो हुआ है वो लुइस हैमिल्टन जीते हैं। लुइस हैमिल्टन मर्सिडीज गाड़ी से रिलेटेड है, ठीक है, और ये ब्रिटेन के हैं, ठीक है। उसके बाद ये महापरिनिर्वाण दिवस जो है ये, ये मनाया जाता है सिक्स दिसंबर को और डॉक्टर बी आर अंबेडकर की डेथ यूनिवर्सिटी पे मनाया जाता है क्योंकि इनका सिक्सटी फिफ्थ डेथ यूनिवर्सिटी था, इसलिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। मिस ट्रांस ग्लोबल टाइटल कौन जीते हैं? श्रुति सितारा। देखिए ग्लोबल का टाइटल है लेकिन जीती हैं कौन? इंडियन, इसलिए इम्पोर्टेंट है और ये केरला से, केरला से हैं, ठीक है। Shruti Sitara ji Miss Trans Global title 2021 का। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन टाइटल 2021 का कौन जीती हैं? एन सियोंग साउथ कोरिया की हैं जो कि गोल्ड मेडल रही हैं और, और हमारी पीवी सिंधु जी हैं उन्होंने सिल्वर जीता है, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि world federation, badminton world federation में कि, कौन से प्लेयर ने सिल्वर जीता था, तो पीवी सिंधु हो जाएंगी। इंटरनेशनल एफ I H जो हुआ जूनियर वर्ल्ड कप, ठीक है, ये उड़ीसा में हुआ और कौन जीता? अर्जेंटीना जीता है जर्मनी को हराकर, ठीक है। हॉकी टूर्नामेंट जूनियर माने जो हॉकी जूनियर वर्ल्ड कप जो है उड़ीसा में हुआ, अर्जेंटीना जीता, हारा कौन? जर्मनी हारा, ठीक है। उसके बाद यूक्रेनियन एक्सरसाइज जो होता है इंडिया और माल-, मालदीव्स के बीच में होता है, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद वर्ल्ड सॉइल डे का थीम डे कब मनाया जाता है और इस बार का थीम क्या था, ठीक है। नेक्स्ट है फिक्की का प्रेसिडेंट कौन है? एफ आई सी सी आई, या फिर ऐसा भी पूछ सकता है कि एफ आई, इसमें से सी का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो फिफ्थ दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे मनाया जाता है। इस बार का थीम तो जो था वो health soil sanitisation boost soil productivity था, ठीक है। तो ये भी याद रखिए कि आपको आप, आप कितने चीज कि, कितनों का कितने डेज़ का थीम याद रखेंगे। तो जितने भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड हैं, जितने भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड डे है उनका थीम याद रखना है। तो हर एक थीम याद नहीं रखना है। इन्वायरमेंट से रिलेटेड सॉइल क्या है, इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, इसलिए हम लोग थीम याद रखेंगे इसका, ठीक है। अब इसका प्रेसिडेंट देख लेते हैं। प्रेसिडेंट है संजीव मेहता जी। अब इसका फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian chamber of commerce and industry, ठीक है, federation of Indian chamber of commerce and industry.
नेक्स्ट है डेविस कप 2021 का विनर कौन है? कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप जो हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है, ठीक है, अभी भी रनिंग है। उसके बाद president of world LPG association, ठीक है, प्रेसिडेंट कौन है? इंडियन है, इसलिए इसलिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद ज्ञानपीठ अवार्ड 2020 और 21 में एक एक साथ दिया गया है कुछ दिन पहले, ठीक है। तो किनको किनको मिला है 2020 का और 21 का, तो इसका आंसर देख लेते हैं। डेविस कप जो है रशिया वर्सेस क्रोएशिया खेला गया था, ठीक है, रशिया जीत गया है। और डेविस कप किस खेल से रिलेटेड है? टेनिस से रिलेटेड है। तो ये भी एग्जाम में आता है कि डेविस खेल, डेविस कप किससे रिलेटेड है? टेनिस से। कौन जीता? रशिया जीता। किसको हरा करके? क्रोएशिया को हरा करके। कॉमनवेल्थ लिफ्टिंग जो है, वेट लिफ्टिंग जो है वो ताशकंद शहर में हो रहा है, उज्बेकिस्तान के, ठीक है, उज्बेकिस्तान कंट्री के ताशकंद शहर में हो रहा है। तो हमारे इंडियन जो है वहाँ काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। संकेत महादेव जी गोल्ड जीते हैं पचपन के जी के इसमें कैटेगरी में। उसके बाद झिल्ली दालाबेर जो है ये भी गोल्ड जीती है उनपचास के जी के और वुमेंस कैटेगरी में, ठीक है। उसके बाद जेरेमी लाल रंगश ये भी अपने इंडियन है, ठीक है, इन्होंने सड़सठ के जी में गोल्ड जीता है, ठीक है। और उसके बाद एस विद्यारानी देवी जी पचपन के जी का ये वुमेंस कैटेगरी में सिल्वर जीती है, ठीक है। तो ये रनिंग है, हो सकता है इनका नाम दे दे कि संकेत महादेव किस खेल से रिलेटेड है, क्योंकि ये लोग गोल्ड जीत रहे हैं, ठीक है, कॉमनवेल्थ लिफ्टिंग चैंपियनशिप में, ठीक है, जो कि उज्बेकिस्तान में हो रहा है। नेक्स्ट है president of world world liquid petroleum gas यानी कि एलपीजी एसोसिएशन, ठीक है, ये हो जाएंगे श्रीकांत माधव जी, जो कि आईओसी यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के चेयरमैन भी है, ठीक है। ये चेयरमैन होगा, गलती से कुछ चेयर ये होगा आईओसी के चेयरमैन, ठीक है, श्रीकांत महादेव जी। नेक्स्ट है ज्ञानपीठ अवार्ड जो मिला है वो मिला है नीलमोनी नीलमोनी फूकन जी को 2020 के लिए और दामोदर मोजो को 2021 के लिए, ठीक है। अभी अभी मिला है, दोनों को एक साथ मिला है क्योंकि कोविड की वजह से नहीं हो पाया था उस टाइम, ठीक है, नहीं मिल पाया था, अभी मिला है ज्ञानपीठ अवार्ड। तो 2020 भी इंपॉर्टेंट है, 2021 भी इंपॉर्टेंट है। नीलमोनी फूकन को 2020 में, दामोदर जी को 2021 में, ठीक है। नेक्स्ट है एशिया पावर इंडेक्स में मोस्ट पावरफुल कंट्री कौन सा है, ठीक है। Doctor M S Swaminathan award for period 2017 से 2019 के बीच में जो पीरियड था एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किनको मिला है। उसके बाद है बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने, पहले ऐसे जापानीज़ टूरिस्ट कौन बने हैं जो कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन घूमने गई थी, ठीक है, टूरिस्ट के तौर पे। उसके बाद तो इसका आंसर देख लेते हैं। एशिया पावर इंडेक्स पे मोस्ट पावरफुल कंट्री जो है सबसे पहले यूएसए है, उसके बाद चाइना, उसके बाद जापान, उसके बाद इंडिया, यानी कि इंडिया का पोजीशन कितने कितने रैंक पे है? फोर्थ पे। एम एस स्वामीनाथन जो अवार्ड मिला है वो मिला है परवीन राव को, वी परवीन राव को, ठीक है। उसके बाद बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर नीरज नीरज चोपड़ा, नीरज को तो जान, नीरज चोपड़ा को तो जानते ही होंगे, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, ओलंपिक्स में। उसके बाद फर्स्ट जापानीज टूरिस्ट जो है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन गई हैं, कौन सी? वो हो जाएंगी यासुकु यूसुका मे मेजावा, ठीक है, यूसुका मेजुआ जो है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन गई थी as a tourist, first Japanese थी, ठीक है। नेक्स्ट है रॉयल गोल्ड मेडल जो है 2022 में किसको मिला है। उसके बाद ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है और इस थीम क्या है। Young geo spatial scientist award 2021 में किनको मिला है। तो रॉयल गोल्ड मेडल सबसे पहले तो ये जान लेते हैं किस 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 चीज़ से रिलेटेड है जो दिया जाता है, ठीक है। ये आर्किटेक्चर फील्ड का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे भी इंडियन छाए हुए हैं, बाल कृष्ण दोषी जी को मिला गया, दिया गया है। और ये दिया कि, कि, किसके द्वारा दिया जाता है? रिबा के द्वारा, यानी कि royal institute of British academy, ठीक है, दिया जाता है। किनको मिला है? बाल कृष्ण दोषी जी को, ठीक है। जस्ट ए सेकेंड। उसके बाद ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? तो ये हो जाता है दस DEMECEMBER को। इसका जो थीम था equality reducing inequalities and advance human rights, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, young geo special scientist award 2021 में किनको मिला है? तो रुपेश गोयल, रुपेश गोयल जी को, जो को आईआईटी कानपुर के साइंटिस्ट थे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, Ramanujan prize for young mathematician किनको मिला है? यूनिसेफ का फॉर्मेशन डे कब है? क्योंकि यूनिसेफ का जो है पचहत्तरवां साल हो गया है फाउंडेशन का, ठीक है, इसलिए यूनिसेफ इम्पोर्टेंट है। उसके बाद senior women's national football championship के विनर कौन रहे हैं, कौन सी टीम रही है, ठीक है। नेशनल फुटबॉल है ये, इंटरनेशनल नहीं है, ठीक है, नेशनल फुटबॉल। उसके बाद नेक्स्ट है कलिंगा लिटरेरी अवार्ड 2021 में किनको मिला है, ठीक है, तो देख लेते हैं। नीना गुप्ता जी को Ramanujan prize for young mathematician, ये I I I I S I यानी कि इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट जो कि कोलकाता में है, वहाँ से इनको इनको अवार्ड मिला गया, मिला है, मिला है, ठीक है, नीना गुप्ता जी को, क्योंकि मैं वहाँ उसके बाद यूनिसेफ का फॉर्मेशन डे कब है? 11 दिसंबर, ठीक है, जो कि अभी भी गुजरा है। और इनका फॉर्मेशन कब हुआ था? 1946 को। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसका पचहत्तरवां जन्मदिन है, पचहत्तरवां साल है फॉर्मेशन का, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू न्यूयॉर्क में है, ठीक है। और अभी अभी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी बनी है दिसंबर में ही, न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनी है कैथरीन रसल, ठीक है। नेक्स्ट है senior women's national football championship winner होगी मणिपुर, ठीक है। मणिपुर की टीम ने जीता है नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप जो कि सीनियर सीनियर वुमेन है, ठीक है। उसके बाद कल, कलिंगा लिटरेरी अवार्ड जो कि लिटरेचर के फील्ड में दिया जाता है, तो श्रीनिवास उद उदगता जी को और दिव्या दत्ता जो कि एक एक्ट्रेस हैं, ठीक है, इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो ये थे एक से और अभी थोड़ा कुछ और भी बाकी है, ठीक है। Chair person of N H A I, ठीक है, ये शायद लास्ट लास्ट स्लाइड है। Chairperson of N H A I, N H A I के चेयरपर्सन कौन है? उसके बाद B W F male play player of the year 2021 के कौन बने हैं? बी डब्ल्यू एफ बोले तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, ठीक है। उसके बाद ये जो बुक है 1971 change of the Gorkhas and other stories, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? उसके बाद मैत्री दिवस कब मनाया जाता है? यूनिक्स के यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? और कैज हैवली वेटलैंड जो है ये सिक्सटीन बर्ड सेंचुरी बना है कौन से स्टेट का, ठीक है। उसके बाद फोर्ब 2021 के मोस्ट पावरफुल वुमेन कौन है, ठीक है, इसका आंसर देख लेते हैं अब। तो एन एच ए आई के जो प्रेसिडेंट है, national highway authority of India के जो प्रेसिडेंट हैं वो है, सॉरी चेयरपर्सन जो है वो है उल्का उपाध्याय, ठीक है। उसके बाद बी डब्ल्यू एफ यानी कि badminton world federation male player of the year male player of the year 2021 के कौन बने हैं? विक्टोर एक्स एक्सेलसेन, ठीक है, जो कि डेनमार्क के हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो बुक लिखी गई है change the change of the Gorkhas and other story, ये रचना बिष्ट रावत के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। उसके बाद मैत्री दिवस सिक्स दिसंबर को मनाया जाता है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में दोस्ती का, ठीक है। यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं जसप्रीत बुमराह जी, ठीक है। उसके बाद अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा। उसके बाद कुछ वो वैली वे, वे, वेट लैंड जो है ये सिक्सटीन बर्ड सेंचुरी बना है तमिलनाडु स्टेट का, ठीक है। उसके बाद फोर्ब्स की मोस्ट पावरफुल वुमेन जो बनी है 2021 की, वो बनी है मैं मैकेंजी स्कॉट, ठीक है, मैकेंजी स्कॉट इनका नाम है, ये मोस्ट पावरफुल वुमेन है फोर्ब्स के इसमें, ठीक है। और हमारी इंडियन में कौन है? थर्टी सेवन्थ रैंक पे है निर्मला सीतारमन जी, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है कि कौन से ऐसे इंडियन हैं जो फोर्ब्स के टॉप हंड्रेड लिस्ट में आई हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगी निर्मला सीतारमन, इनका रैंक कितना है? थर्टी सेवन्थ पोजीशन पे आएंगे, ठीक है। तो ये सारे CURRENT AFFAIRS थे एक से बारह DECEMBER के। अगर सारे बहुत ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट ही थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि हमें भी मोटिवेट मिले और आगे भी वीडियो बनाते रहें। Thank you so much for watching.